बोल्ड एक्जाम के अंदर पास करना और फेल करना किन क्राइटेरियों पर डिपेंड करता है किस तरीके से के एक्जामनर किसी भी इस्टुएंट को पास करता है और कौन से ऐसे इस्टुएंट है जो बोल्ड एक्जाम्स की जंग को नहीं जीत पाते और अपने एक्जाम्स म पहले बहुत ज़्यादा जरूरी होता है कि आखिर एक्जामनर आपको किन क्राइटेरियों पर जज़ करता है जिससे आप अपने एक्जाम को पास नहीं कर पाते एक्जाम के अंदर पासिंग माक्स स्कोर नहीं कर पाते आज के इस वीडियो में हम यही बाते जानने वाले हैं कि आपको कौन से ऐसी गलतिया नहीं करनी है अपने board exams में जिनकी वज़ा से आपको fail होना पड़े और आपको अपने exam में असफलता मिले सबसे पहले जालने कि board exam के अंदर हर teacher को या direction board की तरफ से होता है कि उसका result best से best होना चाहिए इसलिए आप देखते हैं तौपर्स की एक बार सी आ जाती है और लगातार board exam में बहुत सारे students तौप करते हैं ज्यादा सी ज्यादा marks उन्हें दिये जाते हैं और passing percentage हर board अपना भेदरीन रखना चाहता है क्योंकि अगर उसका passing percentage कम होगा तो उसके उपर समाल खड़े किये जाएंगे उसके पूरे के पूरे सिस्टम को कहीं न कहीं question किया जाएगा और यह कोई भी board अपने teacher से अपने copy checker से यह नहीं चाहता है तो गलतियां जो छात्र करते हैं वो यहीं करते हैं कि board exam के अंदर teacher को number देने का मौका वो नहीं देते और पहली गलती वो यह करते हैं कि वो हर question को attempt नहीं करते they don't attempt each and every question in their question paper पहली गलती जो एक विद्यारती अपने exam में करता है उसकी गलती यहीं होती है कि वो हर question को attempt नहीं करता जिससे कि उसे number देने के मौके कम हो जाते हैं जबकि board exam के paper में आपसे पहले ही लिखा होता है all questions साथ compulsory यानि आपको हर question का answer जरूर लिखना है जरूर से देना है आपको जो भी आता है जितना भी आता है आपको पूरा answer नहीं आता आप आधा answer लिखें क्योंकि board exams के अंदर step marking होती है और इसी step marking का फाइदा आपको मिलता है जो आपको pass कराने में आपकी help करता है दूसरी बात बहुत सारी students seats को blank छोड़ देते हैं यानि कुछ विद्व्यारती ऐसे होते हैं जो साल भर पढ़ाई seriously नहीं करते लेकिन exam के अंदर वो बहुत ज़ादा भी नर्वस होते हैं और वो यह सोच लेते हैं कि अब मैं exam के अंदर पाला अपास नहीं हो पाऊगा तो वो अपनी copy को as it is blank sheet छोड़ करके आ जाते हैं जिससे examiner के पास कोई भी chance नहीं बनता कि वो आपको 33% marks यानि कि 70 में 23 marks 80 में आपके 27 marks इतना भी दिने का मौका आप examiner के पास नहीं छोड़ते हैं और यही गलती आपको आपके exam में सबसे आदा भारी पढ़ती हैं तो इन गल जो एक board का instrument अपने exam में करता है वह यह है कि वह किसी भी question के answer को बिना question को पढ़े अपने मन से ही कुछ भी लिखने लगता है जब भी आप answer लिखें इस बात का ध्यान रखें कि board examiner का जो copy check करने वाला teacher है वह इतना experience है उसे पता होता है कि कब आप उसे बहका रहे हैं कब आ आपको आते हैं जो भी answer आपको सही तरीके से मालूम है उन्हीं answers को लिखने का प्रयास करें exam में कोई भी गलट practice आपको नहीं करनी है अगली बात कलती आप करते हैं वह यह है कि exam के अंदर आप ऐसी चीजों को लिखते हैं जिनका exam rated कोई भी महत्व नहीं होता जैसे कि आप exam में गाने लिख कर चले आते हैं अपने परिवार की financial condition लिख करके चले आते हैं कुछ बच्चे exam के paper के अंदर note यह सारी practices करते हैं जिससे examiner बहुत ज़्यादा रिटेट होता है और यह बहुत highly unfair practice है क्योंकि आप यह जान लें कि board exam के अंदर आपका कोई भी टीचर दूस्म आपको किसी भी अधर तरीके से judge करें इसलिए जब आप board पर इच्छा को देते हैं तो आपको इन बातों का जरूर ध्यानकना चाहिए board exam के अंदर आपको इन गलतियों को नहीं करना है जिससे कि आप अपने exam में fail ना हो और अच्छा result अपने board exam में आप हासिल करें उमीद ह आपको उन बच्छों के बारे में उन गलतियों के बारे में बता पाया होगा जिनकी वजहाओं से आप board exam को पास नहीं कर पाते हैं board exam में fail हो जाते हैं मिलेंगे अपने अगले वीडियो में इस वीडियो को अपने हर दोस्तों मित्रों भायों बहनों में जरूर शेयर करें जो बोर्ट परिशा 2024 को देने वाले हैं मिलेंगे अपने एगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वंदे मात्रम